Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम mirror image यानी दर्पण प्रतिबिंब के क्वेश्चन करेंगे। ये पार्ट बीसवां है। अगर आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप चेक कर सकते हो। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, लेफ्ट हैंड साइड में हमें क्वेश्चन फिगर दिया गया है और उसका mirror image यानी दर्पण प्रतिबिंब हमें निकालना है। ठीक है, तो लेफ्ट पार्ट क्वेश्चन फिगर का राइट में दिखाई देगा और राइट पार्ट कहाँ दिखाई देगा, लेफ्ट में। ठीक है, यही आपको याद रखना है mirror image में। तो क्वेश्चन फिगर में सबसे बाहर क्या है, एक स्क्वायर है, तो स्क्वायर का mirror image तो स्क्वायर रहेगा। ठीक है, फिर बात करते हैं इस क्वेश्चन फिगर में मैं कोई दो पार्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने ये टू ब्लैक रेक्टेंगल सेलेक्ट की, ये कहाँ पे है, लेफ्ट साइड में है। Mirror image में कहाँ दिखाई देगी ये, राइट साइड में। तो राइट साइड में ए ऑप्शन में दी गई है, ठीक है, बी ऑप्शन में दी गई ये भी ठीक है, सी में नहीं दी गई, सी में एक ऊपर है एक नीचे है, तो सी ऑप्शन गलत, और डी में भी गलत है क्योंकि दोनों लेफ्ट में दी गई है, तो सी और डी ऑप्शन हमारे गलत हो गए। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन फिगर में इस डब्ल्यू की। ये डब्ल्यू कहाँ पे है, सेंटर में है, तो इसका mirror image कहाँ बनेगा, सेंटर में ही। ठीक है, लेकिन ए ऑप्शन में डब्ल्यू का mirror image क्या दिया गया है, एम, तो ए ऑप्शन हमारा गलत हो गया। Option B is the right answer. Second question है, स्क्वायर का mirror image स्क्वायर होता है। मैं इस एल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। एल कहाँ पे है, लेफ्ट साइड में है। Mirror image में इसका mirror image कहाँ दिखाई देगा, राइट में, तो एल का mirror image राइट में दिखाई देगा। ठीक है, तो ए ऑप्शन में ठीक है, बी में और सी में भी ठीक है, डी में नहीं है, तो ऑप्शन डी हमारा गलत हो गया। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं, मैंने इस तीन को सिलेक्ट किया। ठीक है, तीन क्या है, राइट साइड में है, तो इसका mirror image लेफ्ट में बनेगा इस तरह से, तो ए ऑप्शन में ठीक है, बी में ठीक नहीं है तो बी ऑप्शन हमारा गलत, सी में ठीक दिया गया है। ठीक है ना, तो बी और डी हमारे हो गए गलत। ठीक है, अब बात करते हैं ए और सी ऑप्शन। ए और सी ऑप्शन में देखिए अलग क्या क्या चीज़ें हैं। फोर जो है वो अलग दिया गया है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, क्वेश्चन फिगर में फोर को सिलेक्ट करेंगे। फोर कहाँ पे है, लेफ्ट में है, तो इसका mirror image कहाँ बनेगा, राइट में, तो यहाँ पे बनेगा राइट में। तो mirror image इस तरह से होता है जो कि ए फिगर में मैच करता है लेकिन सी में मैच नहीं करता, तो सी गलत हुआ, ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। थर्ड क्वेश्चन है, स्क्वायर का mirror image स्क्वायर रहेगा।
ठीक है, अब बात करते हैं, मैंने इस पार्ट को, लेफ्ट पार्ट को ये सेलेक्ट किया, ये किस साइड में है, लेफ्ट साइड में है, तो Mirror Image में राइट में दिखाई देगा। तो राइट में ए ऑप्शन में ठीक है, बी में नहीं दिया हुआ तो बी गलत, सी में भी ठीक दिया गया है और डी में भी, ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा हो गया गलत। ठीक है, अब बात करते हैं बेस में एक ट्रायंगल दी गई है ये वाली, तो इसका Mirror Image भी बेस में ही बनेगा इस तरह से। तो इस तरह से ट्रायंगल ए ऑप्शन में है और डी ऑप्शन में है, सी में नहीं है, तो सी हमारा गलत हो गया। ठीक है, अब बात करते हैं, अब देखिए बी और सी हमारा गलत हो चुका है। ठीक है, और सेंटर में हम ट्रायंगल की बात करते हैं। सेंटर की जो ये ट्रायंगल है ये इस तरह से दी गई है, इसके अंदर दो लाइनें, बड़ी लाइनें ऊपर हैं, बड़ी लाइन ऊपर है, छोटी लाइन नीचे है। तो इसका Mirror Image किस तरह से बनेगा, इस तरह से, और बड़ी लाइन कहाँ पे आएगी, ऊपर, छोटी लाइन नीचे, इस तरह से। तो बड़ी लाइन ऊपर, छोटी लाइन नीचे किसमें है, बड़ी लाइन ऊपर सिर्फ डी ऑप्शन में है, ठीक है, ए में नहीं है, तो ए ऑप्शन हमारा गलत, option D is the right answer. Fourth question है स्क्वायर एज इट इज़, ठीक है, फिर बीच में ये हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक। अब ये जो नीचे वाला पार्ट है ये नीचे बना हुआ है, तो Mirror Image में भी नीचे ही रहेगा, लेकिन आप देखिए सी फिगर में ये ऊपर है, तो सी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। ठीक है, अब मैं सेलेक्ट करता हूँ इन दो ट्रायंगल को, ये दो ट्रायंगल किस तरफ है, राइट की तरफ, तो Mirror Image में कहाँ दिखाई देगी, लेफ्ट की तरफ, इस तरह से। तो ए ऑप्शन में ठीक है, बी में नहीं है, बी गलत, और डी में भी ठीक नहीं है, तो डी भी गलत। Option A is the right answer. पांचवा क्वेश्चन है, क्वेश्चन फिगर में आप इस पार्ट को सिलेक्ट कीजिए, ठीक है, ये लेफ्ट में है तो Mirror Image में कहाँ दिखाई देगा, राइट में। तो ए फिगर में ये अभी भी लेफ्ट में है, तो ए ऑप्शन हमारा गलत हो गया। बी में ये राइट में दिया गया है, सी में भी ये राइट में दिया गया है और डी में भी ये राइट में है। तो बी सी डी में से हमारा कोई भी आंसर ठीक हो सकता है। फिर बात करते हैं क्वेश्चन फिगर के इस पार्ट की। ये जो पार्ट है वो कहाँ पे है, राइट की तरफ है, ऊपर है, तो Mirror Image में वो लेफ्ट में दिखाई देगा। तो लेफ्ट में किसमें है, सिर्फ बी ऑप्शन में है, सी में ये नीचे है और डी में ये क्या है, वर्टिकल लाइनें लगी हुई हैं, तो डी ऑप्शन भी गलत। ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। स्क्वायर को क्या करिए, दो डायगोनल से चार भागों में डिवाइड कीजिए इस तरह से। ये जो पार्ट है वो लेफ्ट में है तो Mirror Image में कहाँ दिखाई देगा ये? राइट में। तो राइट में किस किस में है? ए में और सी में। तो बी और डी हमारे गलत हो गए। अब इस एरो को देखिए जो बेस में है वो किसकी तरफ फेस किए हुए है? राइट की तरफ। तो Mirror Image में कहाँ आएगा? लेफ्ट की तरफ। ठीक है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। सातवां क्वेश्चन है, ये स्क्वायर है, स्क्वायर का Mirror Image स्क्वायर रहेगा। ठीक है, ये जो दो है वो लेफ्ट साइड में बना हुआ है तो इसका Mirror Image राइट में बनेगा इस तरह से। ठीक है, तो राइट में Mirror Image सब में ठीक है। ठीक है, अब बात करते हैं के की। ये जो के है ये कहाँ पे है? बॉटम में राइट में है, तो Mirror Image में इस, इसकी Mirror Image कहाँ बनेगी? लेफ्ट में, इस तरह से। तो इस तरह से Mirror Image ए में ठीक है, बी में भी है और सी में भी है। सी और डी में है, बी में नहीं है। ठीक है ना, बी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। ठीक है, अब बात करते हैं नाइन की। नाइन कहाँ पे है? लेफ्ट में, तो इसकी Mirror Image राइट में बनेगी इस तरह से। तो ए ऑप्शन में ठीक है, सी में भी ठीक है, डी में नहीं है तो डी गलत। बी और डी ऑप्शन हमारे गलत हो चुके हैं। ठीक है, अब बात करते हैं सेंटर की ट्रायंगल की। सेंटर की जो ट्रायंगल है उसमें आप देख सकते हो बड़ी लाइन ऊपर है, छोटी लाइन अंदर नीचे है। ठीक है ना, एक ट्रायंगल के अंदर दो लाइनें बनी हुई हैं, बड़ी लाइन ऊपर छोटी नीचे। तो <clears throat> और ट्रायंगल इस तरह से बनी हुई है, तो इस ट्रायंगल का जो Mirror Image रहेगा वो इस तरह से रहेगा, बड़ी लाइन ऊपर छोटी, सॉरी बड़ी लाइन ऊपर छोटी नीचे। ठीक है, तो ऑप्शन जो ए है वो हमारा सही आंसर है। आठवां क्वेश्चन है वेरी इजी। ई का ये उल्टा ई है, इसका Mirror Image कैसा रहेगा? सीधा ई, तो ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। नौवां क्वेश्चन है, इस पार्ट को आप सेलेक्ट कीजिए, ये कहाँ पे है? लेफ्ट साइड में ऊपर है, तो Mirror Image में कहाँ दिखाई देगा? राइट साइड में। तो राइट साइड में ए में भी है और डी में भी है, तो बी और सी तो हमारे गलत हो गए। फिर मैं चुनता हूँ राइट पार्ट को, ये दोनों ही वाइट कलर में है, तो राइट पार्ट जो है वो लेफ्ट में दिखाई देगा, तो लेफ्ट में सिर्फ ए ऑप्शन में है, तो मतलब डी ऑप्शन भी गलत। Option C is the right answer. दसवां क्वेश्चन है, ये जो दो सर्कल दिए गए हैं वाइट, ठीक है, उनके बीच में ब्लैक है। ब्लैक कहाँ पे है? राइट साइड में, तो Mirror Image में लेफ्ट में दिखाई देगा, तो लेफ्ट में किस किस में है? सी और डी में। ठीक है, तो ए और बी तो हमारे गलत हो गए। अब बात करते हैं दो वाइट सर्कल की, ये जो दो वाइट है, ठीक है, आप देख सकते हो सी में दोनों वाइट नहीं है, दो ब्लैक है एक वाइट है, तो सी ऑप्शन गलत। Option C, sorry option D is the right answer.
Thank you.